प्रिय मित्रों, मैं आपका दोस्त Ganesh Avhad आप सभी मित्रों का आपके अपने YouTube channel Omtek Ki Duniya में हृदय से हार्दिक स्वागत करता हूँ। मित्रों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया वीडियो को बिना स्किप किए अंत तक अवश्य देखिए और वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए तथा साथ ही साथ बेल आइकन को भी दबाइए ताकि आने वाले हमारे हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे।
अष्टांग योग के आठ अंगों में धारणा छठा अंग है। यम, नियम, आसन, प्राणायाम और प्रत्याहार यह पांच अष्टांग योग के बाहरी अंग हैं और धारणा, ध्यान तथा समाधि यह अंतर अंग है। धारणा यानी धारण करना, ग्रहण करना अथवा जीवन में लाना आदि से संबंधित है। मन पर विजय प्राप्त करने की साधना को धारणा कहते हैं। योग का अर्थ है मिलाप, आत्मा के परमात्मा में मिलन को योग कहा जाता है। अपने नियमित अभ्यास से योग की साधना करते समय व्यक्ति अंतर्मुखी हो जाता है, उसे सृष्टि परमात्मा में दिखने लगती है। समस्त मानव जाति, पशु, पक्षी, पेड़, पौधे आदि सब में परमात्मा दिखने लगते हैं। धारणा शब्द की उत्पत्ति संस्कृत शब्द के ध्री धातु से हुई है, जिसका अर्थ होता है आधार या नींव, अर्थात ध्यान की नींव अथवा ध्यान की आधारशिला। धारणा से ही ध्यान तक अच्छी तरह जाया जा सकता है। धारणा परिपक्व होने पर ही ध्यान में प्रवेश मिलता है। स्वयं को स्वयं में स्थिर करने की साधना को धारणा कहते हैं। स्थूल व सूक्ष्म किसी भी विषय में अर्थात हृदय, भ्रुकुटी, नासिका, ओम शब्द आदि आध्यात्मिक प्रदेश अथवा इष्ट देवता की मूर्ति में चित्त को लगाना धारणा कहलाता है। यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार आदि के उचित अभ्यास के बाद यह कार्य सरलता से होता है। प्राणायाम से प्राण वायु और प्रत्याहार से इंद्रियों के वश में होने से चित्त में दुविधा नहीं रहती, जिससे शांत चित्त किसी एक लक्ष्य पर सफलतापूर्वक लगाया जा सकता है, जिसे धारणा सिद्ध हो जाती है। कहते हैं कि ऐसा योगी अपनी सोच या संकल्प मात्र से सब कुछ बदल सकता है। ऐसे ही योगी के आशीर्वाद या शाप फलित होते हैं। धारणा के संबंध में भगवान महावीर ने बहुत कुछ कहा है। श्वास प्रश्वास के मंद व शांत होने पर, इंद्रियों के विषयों से हटने पर मन अपने आप स्थिर होकर शरीर के अंतर्गत किसी स्थान विशेष में स्थिर हो जाता है तो ऊर्जा का बहाव भी एक ही दिशा में होता है। ऐसे चित्त की शक्ति बढ़ जाती है। फिर वह जो भी सोचता है वह घटित होने लगता है। जो लोग दृढ़ निश्चय होते हैं, अनजाने में ही उनकी भी धारणा पुष्ट होने लगती है। स्वामी विवेकानंद के अनुसार धारणा का अर्थ है मन को देह के भीतर या उसके बाहर किसी स्थान में धारण या स्थापन करना। कई कारणों से हम अपने मन को एक स्थान पर नहीं टिका पाते, जैसे मन की जड़ता को स्वीकार न करना, सात्विकता की कमी और सांसारिक पदार्थों व सांसारिक संबंधों में मोह रहना, बार बार मन को टिकाकर रखने का संकल्प नहीं करना, मन के शांत भाव को भुलाकर उसे चंचल मानना, ऐसे अनेक कारण हैं।
जिनसे मन धारणा स्थल पर टिका हुआ नहीं रह पाता। इन कारणों को प्रथम अच्छी तरह जान लेना चाहिए, फिर उनको दूर करने के लिए निरंतर अभ्यास करते रहने से मन एक स्थान पर लंबी अवधि तक टिक सकता है। क्योंकि कुछ साधक ऐसे होते हैं जो धारणा के महत्व को नहीं समझ पाते और सीधे ध्यान में जाने का प्रयास करने लगते हैं। इससे नुकसान होता है, उनका न तो ध्यान ही लगता है और न ही वे धारणा में जा पाते हैं। इससे केवल उनका बहुमूल्य समय व्यर्थ होता है। इसलिए धारणा के बाद ही ध्यान में जाने का विधान बताया गया है। धारणा से एकाग्रता बढ़ती है और इससे अनेक कार्य संपन्न होते हैं, क्योंकि हमारी मानसिक ऊर्जा एक बिंदु पर होती है। आध्यात्मिक एवं लौकिक दोनों प्रकार के कार्यों के लिए धारणा आवश्यक है। कोई भी छोटा से छोटा कार्य हो, उसे एकाग्रता से करने की आवश्यकता होती है। धारणा से मन एकाग्र होता है, मन प्रसन्न, शांत और तृप्त रहता है, मन की मलिनता दूर होती है, मन के विकारों को दूर करने में सफलता मिलती है, ध्यान की पूर्व तैयारी होती है, इससे ध्यान सही रूप में लगता है। मित्रों, इस तरह से हमने अष्टांग योग के छठे आयाम धारणा के बारे में सविस्तर जानकारी ली है। आशा है कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी और इस वीडियो को हम ईश्वर समर्पित करते हैं। धन्यवाद।